कैसे हैं बच्चों आपने मेरे दो वीडियो देखे कोंगे यह सिंपल इंट्रोडक्षन केमस्टी का बेसिक है यह आपको बेसिक बता जाए रहा थाकि आंगी अपको समझ में आए बेड़ा अभी आपका सिर्फ डेमो क्लास चलना है क्योंकि 26 तारीक से आप कुछ पैसे पेट करेंगे और एक सब्जेक्ट का आपको 100 रुपए पेट करना पड़ेगा तो 26 तारीक से आप तभी वीडियो देख पाएंगे जब आप पैसे पेट करेंगे तो अभी आज का वीडियो आप इसको पढ़ सकते हैं देख सकते हैं ठीक चलिए हम बात करते हैं हम बात कर रहे थे प्रियोडीक भी कि क्योंकि प्रिखुरी है पाड़ना जिरूरा है प्रिखस्ट के लिए इसके लिए अगया च्रफका नहीजी के बाता गया भीदा पूरा बता दिया है इस बाता है सिंदी प्रृ바कंगों बाटा भी आपने हैं फॉस्तेन £7-wwww है और 시況 कि लिक्टर में मैं आपको ब्ताए था कि सारे पी ब्लाग के बारे मैं भात की थी आ या बोरान री आता हाए झारान फिमली आता है फिमनी आता है ऐसको फ़िए बाता है जी civ को मतलब होता नोबल सब्सक्राइब आइस तिनोड़ नाम एक हैं सब्सक्राइब है यह इन्हें थिक Aegis ठीक है तो इस तरह आप देख्ञेंगे आज हम बात करेंगे द लॉक्स के ने डिक दया करेंगे अगरели desapareal सब्सक्राओं इनका दूसरा नाम क्या है को ट्रांजीशन इलिमेंट कहा जाता है इसको हिंडी में बेटा संक्रमण कि ऑफके पाके में दूसरा नाम क्या है डीवला के चत्तों को क्या कहते हैं संक्रमण तक्त्यों क्या कह जाता है अब बेटा इसमें देखिए कटीन रहेती है इसमें एक अटा एक फाइब स्रीज एक आता है फाइब ऋर्स तो 3D 4D 5D वेटा जिसमें से आपके पोर्स में क्या है सिर्फ आपके पर ना है आपको 4D नहीं पढ़ना चैस कर तो इसमें बैटा क्या क्या आता है इसमें बिदा इस पर बिटा आता है आपका स्टार टी वी कार मनी फे को नी कू इचे इतनी तत्तों आते हैं दी ब्लाक में त्रीडी स्ट्रणी के सरस्ट हैं यह आपका इसकेंन रिद्फ करण ESCANDIUM सिकpark इचों सिकें बटा क्या है ताइटैनियम यह आपका वेने दियन यरले ayam में इस जाकर यह आपका यह क्रोमियम हैं zwischen दूसरा क्या है इस इस मेंगनीज मेंगनीज है आपका इसके बाद इसको कहते हैं आइरन नोहा होता है इसको कहते हैं कोबार्ट कोबार्ट कहा जाता है इसको बेटा निकल कहा जाता है निकल इसको निकल कहते हैं इसको बेटा को कहते हैं कौपर कहा जाता है इसको कहते हैं जिंक क्या कहते हैं देखे के नाम हूं कि इसकेंडियम टाइटेनियम वेनेडियम क्रोमियम मैंगनीज आइरन कोबार्ट निकिल कॉपर चिंक बैटा इसको याद कैसे करेंगे जरा द्यान से देख लीजिए पहले तो आप इसको बना लीजिए नोट कर लीजिए फिर बताते हैं कैसे याद करेंगे कि इसको याद कैसे करेंगे देखिए इसको याद करने की तरीका है इस्टार टीवी कर इस्टार टीवी कर इस्टार टीवी कार मनी फे को नि कुज क्या है इस्टार इस्टार टीवी कर मनी फे को नि कुज इस तरह से इसको याद करेंगे इस्टार टीवी कर मनी फे को नि कुज तो इस तरह से आपने क्या देखा डीवलॉक आप देख सकते हैं यहाँ पर डीवलॉक तो इस तो इतना इस्टार इस वी कर मनी आपके नहीं है तो आपको इतना नौलेज भाग के बारे में आपको knowledge होना चाहिए पीव लाग के बारे में knowledge होना चीए बीव लाग के बारे में knowledge होना चीए ठीक है तो इस तरह से देखा हमने आप जनरल आपको प्रिवाडिक के बल्का knowledge दे दिया है इस तरह से आप practice कर सकते हैं इसके बाद देखिए कुछ अभी और चीज़े हैं जो सुरुवाती दौर पर आपको पता होना चीज़े वो क्या है देखिए बेटा जैसे हमने का वही आपके पास हाइडोजन था लीथियम सोडियम पोटेसियम रूबीडियम सीजियम बेटा इन सभी के उपर कितना चार्ज होता है प्लस का वन होता है कितना होता है प्लस का वन और इसके बाद यहां पर कि इन सभी के उपर बेटा प्लस का टू होता है प्लस का टू होता है और इन सभी के उपर प्लस का थिरी होता है क्योंकि ये विटा फर्स्ट एक सदस्य है और ये सेकेंड ए है और ये क्या है थार्डे नोट करेंगे इसको नोट कर लीजिए बहुत जरूरत है इसकी यहां पर बहुत बच्चों को बटा यह नहीं पता होता है कि इसके उपर कितना आ इस होता है तो फ्लस का एक होता है मैंकिनीइजियम के उपर फ्लस का होता है वेस्टेंग मैंकि प्लस का इन्हों करको कि यह क्यूंकि यह सिकेंड पलस नीन का डेखते हैं इसका उप्योग कैसे करते हैं अभी आप देख लिए अब को चीज निफीड़ और बताने जा रहे हैं आपको जैसे देखिए यह आपका एक होता है iso4-2 इसको बेटा बोलते है sulfate क्या बोलते है sulfate इसको बोला जाता है sulfate और देखिए iso3-2 माइनस का दो इसको बोलते है sulfite क्या बोलते है sulfite और बेटा इसको बोलते है माइनस का दो हो गया सलफाइड सलफाइड इसको सलफाइड बोला जाता है बेटा सी ओ थ्री माइनस का दो इसको बोलते हैं कार्बोनेट क्या बोलते हैं कार्बोनेट बोला जाता है बेटा ठीक है इसको एनो थ्री माइनस बेटा इसको नाइट्रेट बोलते हैं इसको बोलते इसको क्या बोला जाता है नाइट्राइट कार्बोनेट नाइट्रेट जल्दी से नोट करिए इसको आप गर में लिखने के प्रैट्टिस करिए यह आपका क्या है देखिए यह सो फोर को बोलते हैं इसकी उपर कितना होता है माइनस का दो होता है सलफाइड सलफाइड में के वद्ध सलफर है औक्सिजन नहीं है कैसे याद रखेंगे confusion होता है कौन सा सलफाइड कौन सा सलफाइट तो बैस सलफाइट टा टामाटर की तरह देखो इसमें और देखिए यह आपका प्यूपाइट वाइट नहीं होगा उसमें डाल लगेगा सल्फाइट तो यह बटा ऑक्सिजन है टमाटर की तरह है तो टाएगा ठीक है इसमें टा नहीं आएगा इस तरह से जान रखेंगे कैसे याद रखेंगे इसके बाद कार्बुनेट क्या होता होता है और बैटा देखिए यह आपका प्योफोर है माइनस का तीन होता है इसको बोलते हैं फासफेट फासफेट ठीक है वेटा तो देखिए आप इनका उप्योग करने जा रहे हैं इनका यूज कैसे करेंगे क्योंकि यह बेसिक नालेज अगर आपको नहीं है तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं तो इसलिए जानना जरूरी है इसका उप्योग देखिए करने जा रहे हैं आपको लिखना है बेटा आपको लिखना है सोडियम सोडियम सलफेट का फार्मूला सोडियम सलफेट का सूत्र लिखना है बेटा देखिए पहला सोडियम अगर आप से किसने पु औरनों यह देखिए आप पूछा गया है सोढियम सल तो बेटा सोढियम सल पेट का कितना माइनस का दो स्कोर कितना है यह इसका चार्ज मेर packed इसमें चला जाता है तो देखिए का से दिखा और फिर हमने बाटा ऐसे लिखा अब इसके पास कितना सल फेट के कितना है माइनस का दो भी वन साइन लेंगे यह देखिए दो लिख दिया इसके उपर कितना है 8 q गया चलो दूसरा देखते हैं दूसरा देखते हैं सोडीयम कारगोनेट sodium carbonate तो देखिए carbonate डोलो यह है तो बेटा देखो sodium carbonate sodium carbonate का आपके पास आ जाएगा बेटा यह देखो यह आपका sodium हो गया और यह क्या है इसके उपर minus का दो इसके उपर plus का एक अब हमें बनाना है sodium carbonate क्या बनाना है तो देखो कैसे बनाएंगे तो sodium लिग दिया हमने और carbonate लिख दिया ठीक है इसका देखो बैटा इसका दो इसमें आएगा तो दो लिख दिया इसका एक इसमें आता है तो बैटा एक लिखा नहीं जाता है तो हमारे पास यह खटा दीजिए तो देखो क्या बन गया बैटा बन गया sodium carbonate सूत्र क्या हो गया इसका na2 co3 to कहा हो गया इस carbonate का minus to इसके पास अगया ठीक है बैटा अब देखे और हम आँगे देखेंगे और देखेंगे आँगे तो कैसे देखेंगे चबिए बता देते हैं आपको अब हमें बैटा बताना है magnesium carbonate का बताना है magnesium magnesium carbonate का बताना है कद यह उन अचिका स्कते हैं पोई दिक्कत नहीं है जब यह बराबर होते हैं तो इनको हटा देते हैं तो आपका देखो क्या बन गया है बराबर है इसलिए उन्हें हटा दिया ठीक है लेकिन देखेज दूसरा देखेज अगर हमें यह बनाना होता हमें बनाना है magnesium phosphate क्या बनाना है magnesium magnesium phosphate बनाना है fast fate बनाना है तो बड़ा moim ветrium के उपर कितना होता है प्लस का 2 fastife的 लग से हम लिखे दे रहे हैं fast fate को उपर minus का 3 होता है यह fast fate है tas अब देखो यह आपका fastfoate को उपर minus का 3 हो गया ठीक है तो आप ज़या दियान से देखिए इसका 3 इसमें आ जाएगा तो देखो AMG3 हो गया इसका 3 इसमें आ जाएगा 3 हो गया अब देखो बेटा ये आपका कितना इसका 2 है तो बराबर तो गए नहीं जो कट जाएगा तो इसका 2 इसमें आ जाएगा तो ये बेटा बन गए आपका magnesium phosphate magnesium phosphate तो आप देख सकते हैं magnesium phosphate का सूत्र है AMG3 और PO4 का whole twice देखिए कितने आसानी से बन जा रहे हैं magnesium phosphate चलिए दूसरा बनाते हैं और बनाते हैं कुछ अब हम बनाना चाहते हैं वटा अब हम बनाना चाहते हैं calcium हम बनाना चाहते हैं calcium कैल्सियम नाइट्रेट बनाना चाहते हैं कैल्सियम नाइट्रेट बनाना चाहते हैं तो बेटा कैल्सियम का तो प्लस का दो होता है नाइट्रेट में नो 3 है ठीक है कितना होता है माइनस का माइनस का एक लिखा नहीं जाता है बटा ऐसे माइनस का ठीक है अब इसको बनाना है तो चलो देखते हैं, तो ये आपका इधर इसमें आ जाएगा, और इसका दो कहां चला जाएगा, उसमें, तो देखो बेटा, एक लिखा नहीं जाता है, इसका एक, ये माइनस का एक है, इधर आ गया, एक लिखा नहीं जाता है, इसका दो है, तो दो इधर आ गया, तो ये बे याद करें साल फाइड इसका कैसे बनेगा आपको बनाना है सोडियम साल फाइड वनोता है साल फाइड के बनावाड़कि इसका दो समया गया और बस फो गया इसका एक है लिखा नहीं जाता है तो सलफाइड इस तरह से हम यहां पर सूत्र लिख सकते हैं जब तक हमें सूत्र का ज्यान नहीं होगा तब तक आंगी कमिस्टी नहीं समझ में आएगे क्यों हम पढ़ेंगे सोडियम कार्वनेट हमें पता है क्या होता है सोडियम सलफेड क्या होता है पता है ठीक है बटा तो जब तक इनकी जानकारी नह चले वैटा कुछ जानकारी और देखिए एक हमारे पास हमारे पास क्या है सोडियम का प्रमार कर्मांग कितना होता है ग्यारा इसी को बेटा प्रमार कर्मांग बराबर होता है एलक्टानों कि संख्या किसकी इलक्टानों की संख्या और यही बराबर होता है प्रोटानों की संख्या प्रोटानों की संख्या हम अगर यह कहें कि सोडियम में इलक्टान कितने होंगे तो बैटा 11 होंगे प्रोटान कितने होंगे वह ग्यारा होंगे बट न्यूट्रान कितने होंगे बैटा न्यूट्रान कैसे निकाले जाते हैं देखो न्यूट्रान जो है 23 उपर वाला माइनस 11 बराबर कितने आ गए 12 तो देखो बैटा यह आ गए कितने होंगे तो 11 होगे प्रोटान कितने होंगे जतने रेक्टान उतने प्रोटान इसके बार न्यूटान के लिए उपर वाला लब प्रमाण भार माइनस प्रमाण प्रमाण त्रिस माइनस 11 कितने बचे 12 ठीक बेटा इसी ज़रा एक कोशन और देखिए अब अगर कोई पूछे अब देखो बेटा यह एन ए प्लस है यह था सोडियम इसका नाम था बेटा सोडियम परमाण सोडियम परमाण यह बेटा सोडियम अकेला है तो इसको कहते हैं परमाण अब इसवे क्ल द्धनावस आ लगिया लगे सोडियम आयन सोडियम आयन कहा ज जाता है सोडियम अब इटा देखिए इसमें इलेक्तार कितने होंगे प्रोटान कितने होंगі और 2 कितने उप det양 बदल चुका है देखिए यह प्लस जब किसी परमान से एक लेक्टान निकल जाता है तब ये प्लस एक आता है तो एक लेक्टान निकल गया लेक्टान थे कितने ग्यारा आप कितने बचे दस तो सोडियम आयन में लेक्टान की संख्या कितनी हो गई दस सोडियम परमान में कितनी हो गई सोडियम परमान में कितनी से देख सकते हैं ठीक है तो इस तरह से हम आप यहां पर देख सकते हैं सोडियम यहां पर देखा सोडियम परमार और सोडियम आयन में तर ठीक है इस तरह से जड़ा देखिए एक और प्रस्ण देखेंगे हम यहां पर इस टाइप का यह देखिए एक क्लोरीन इसका सत्रा होता सत्रा तो इस तरह से निकाल सकते हैं तो देखिए बटा कितना आ जाएगा आपके पास कि बिटा यह आ गया ठाला दस्मिलों पांच इतना इलेक्टर न्यू ट्रांस आ गए अगर हम 35 को हटा कर करें अगर आप इसको अटार कर रहें तो कितने बजाएंगे आठारा बचेंगे टिक है तो यह आपके क्या हो गया है न्यूटरांस बदलते नहीं न्यूटरांस वही आपका जैसे सील है अब दूसरा देखिए सील माइनस यह क्लोरीन प्रमान है यह क्लोरीन आयन है अब इसमें पूछा या तो बटा इलेक्टान देखिए अब माइनस है इसके उपर माइनस आया है माइनस कब आएगा जब एक लेक्टान लेगा जब एक लेक्टान लेगा तो सतरा थे सतरा स उतर ही होंगे चिशर में और सिय टो बेत तो इस तरह से बैटा कल हम आपको जानकारी क्रियात्मक समु की किसके क्रियात्मक समु की जांकरी अगर आपको आता है तो 2030 एक vibes घृर्ट भी टन्माद भीлем